नमस्कार, इनसाइट में अशोक व्यास कार्यक्रम में आपका स्वागत है और मेरे साथ गांधी जी हैं। गांधी जी का नाम आते ही हम सब उन्हें जहां अहिंसा के पुजारी जी के रूप में याद करते हैं, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रेरणाएं पूरे विश्व में शांति के संचार की दृष्टि से भी बड़ा महत्वपूर्ण उनका योगदान रहता है। यूनाइटेड नेशंस के द्वारा भी महात्मा गांधी जी के सिद्धांतों को पूरे विश्व में पहुंचाया जाता रहा है और महात्मा गांधी जी की मूर्ति कहें वो न केवल यूनियन स्क्वायर में है बल्कि अन्य स्थानों पर भी वो बन रही है ताकि एक ऐसा सॉलिड स्ट्रक्चर हो जिसको लेकर लोग गांधी जी के बारे में जानें। और भारत के बारे में जब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं महात्मा गांधी भारत के पर्याय के रूप में भी बन गए हैं। अब जब पुनरावलोकन हो रहा है उनके जीवन का तो कुछ लोग अलग-अलग तरह से भी उस तक पहुंच रहे हैं, पर आज हम भारत के उस स्वरूप की तरफ पहुंच रहे हैं जिसका संबंध आशा के साथ है, जिसका संबंध उत्साह के साथ है। और ये जो विषम परिस्थितियां हमारे सामने हैं कोविड नाइन्टीन के चलते और आर्थिक रूप से जो एक उतार का दौर पूरे विश्व में आया है उसको लेके, इस सब के बीच में जो हौसला है, जो उत्साह है, जो आगे बढ़ने की कटिबद्धता है, वो बड़ी महत्वपूर्ण है। वो न केवल भारत के नेतृत्व द्वारा हम तक पहुंचाई जा रही है बल्कि भारत के मुख्य प्रतिनिधि के रूप में, और अगर यूं कहा जाए कि इंडियन अमेरिकन्स के लिए भारत सरकार की तरफ से एक जैसे लोकल गार्जियन की तरह भी मैं उनको उस पद को देखता हूं, ऐसे randhir jaiswal जी जो consul general of India New York में आज हमारे साथ हैं। तो Optimistic Bharat पर बातचीत करने के लिए मैं आपका विशेष स्वागत, नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद अशोक जी। यहाँ आके मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आपसे बात करने का मौका मिलेगा और आपके माध्यम से आपके जो यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स में जो और दर्शक गण हैं उनसे भी बात करने का मौका मिलेगा।
तो बात करते हुए सबसे पहले ऐसा होता है कि जो मोटी-मोटी समस्याएं होती हैं उनको थोड़ा सा स्पर्श कर लिया जाए। तो एक तो ट्रैवल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और 30 सितंबर तक बैन था कॉमर्शियल फ्लाइट्स के चलने का, वो एक्सटेंड होने वाला है या वहीं रहने वाला है?
आ, उसके बारे में मेरे पास अभी पूरी जानकारी हम लोग के पास नहीं है, लेकिन एक तो तय है कि वंदे भारत फ़्लाइट्स तो चलेंगे, तो एयर इंडिया की फ़्लाइट्स और यूनाइटेड की फ़्लाइट्स तो चलेंगी दिल्ली के लिए और बम्बई के लिए, तो जाने में किसी को कोई कठिनाई नहीं है, लोग जा सकते हैं। और हम इमरजेंसी वीज़ा लोगों को दे रहे हैं ताकि अपने परिजनों को का हाल पूछने के लिए, उनका हाल चाल जानने के लिए लोग जा सकते हैं। उसके अलावे बिजनेस, एम्प्लॉयमेंट और अत्या अनेक तरीके के अलग तरीके के जितने वीज़ाज हैं वो भी हम इशू कर रहे हैं। हम सारे अपने कॉन्सुलर सर्विसेज लोगों को दे रहे हैं। एक मैं आपके माध्यम से मैं गुजारिश करूंगा समुदाय के सभी लोगों से कि जिन जिन के पास पीआईओ कार्ड हैं वो उसको ओसीआई में कन्वर्ट करा लें। हम लोगों ने कन्वर्जन करने के लिए जो तिथि पहले तय की थी उसको हमने बढ़ा दिया है। वो अब 31 दिसंबर 2021 तक, यानी कि डेढ़ साल है लोगों के पास, लेकिन डेढ़ साल का इंतज़ार ना करें लोग, उससे पहले ही करवा लें काम तो बेहतर रहेगा।
एक जो हमारे ऐसे दर्शक जो अभी तक इस बात से पूरी तरह वाकिफ नहीं है कि पीआईओ कार्ड धीरे धीरे पूरी तरह हट जाने वाले हैं, थोड़ा सा इसके बारे में पुनः आप दोहरा दें।
पीआईओ कार्ड शुरू में एक इंस्ट्रूमेंट था जिसको लाया गया था लोगों से जुड़ने के लिए, उसके बाद फिर हम एक ओसीआई कार्ड भी लेके आए और फिर एक निर्णय लिया गया कि दोनों को का विलय हो जाए और ओसीआई कार्ड जो है वो लाइफ लॉन्ग हो जाए। तो चूँकि अलग-अलग तरह के इंस्ट्रूमेंट्स जिससे हम लोगों से अपने समुदाय से जुड़ते हैं उसमें थोड़ी सिंप्लीफिकेशन हो इस कारण से, और ये जो हम दे रहे हैं लोगों को वो लाइफ लॉन्ग हो, इसको मद्देनज़र रखते हुए हम लोगों ने ओसीआई का प्रावधान किया, ओसीआई कार्ड का। और सबसे आग्रह कर रहे हैं जो हमारे भारतीय मूल के लोग पूरे दुनिया भर में फैले हुए हैं कि आप सब लोग एक प्लेटफॉर्म पे ओसीआई कार्ड पे आ जाएं, उससे सबको सहूलियत होगी, आपको जान, इनको जाने में, हिंदुस्तान जाने में सहूलियत होगी और हमको भी सहूलियत होगी, तो डुप्लीकेशन एक तरीके से ख़त्म हो जाएगा।
तो सरलीकरण जो है वो कार्यवाही के लिए बहुत आवश्यक होता है और सरकारी तौर पर भी कुछ बातें ऐसी हैं और हमें भी अपने जीवन को सरल बना कर वहाँ जाना चाहिए जहाँ हम प्रसन्न रह सकें। और प्रसन्नता की दृष्टि से मैं दो तीन बातें गांधी जी के लेते हुए जब randhir जी के पास जा रहा हूँ तो गांधी जी के साथ में आपने तीन बंदरों की बात अक्सर देखी सुनी होगी। उसमें से एक बंदर के संकेत ऐसे हैं कि भाई बुरा मत बोलो, बुरा मत देखो, बुरा मत कहो। तो ये जो बुरा शब्द है इसके इंटरप्रिटेशन ऐसे हो जाते हैं कि जो मूल बात गांधी जी के बंदरों के द्वारा कही जा रही है हम उसको छोड़ के कहीं और उछल जाते हैं <laughs> बंदर की तरह। तो मैं randhir जी के साथ वहीं जाना चाह रहा हूँ जहां पर गांधी जी के बंदरों का मुख्य संकेत रहता है। तो बुरा मत देखो, इससे आप व्यक्तिगत रूप से क्या अर्थ लेते हैं?
मेरे ख्याल से बुरा मत देखो का मतलब जो मैं जहाँ तक समझता हूँ और एक आम आदमी का मैं आपको एक पर्सपेक्टिव इस मामले पे दे रहा हूँ कि जो आपके अंदर एक इच्छा शक्ति है, जो आपका अंदर, अंदर का एक मेंटल मेकअप है, सोच है, उसको आप हमेशा पॉजिटिव रखें। तो मैं ये सोचूंगा ना, मेरा ये मानना है कि अगर आप, अगर अच्छे, आपके अंदर अच्छा सोच है, आपके अंदर एक अच्छा दृष्टि और एक पर्सपेक्टिव है, तो आप कभी बुरा नहीं देखेंगे।
तो मैं अगर इसका और एक अर्थ ऐसा निकालूं व्यक्तिगत तौर पर भी और कलेक्टिवली भी, कि जब आप अपने आप पर विश्वास करना बंद कर देते हैं तो फिर जो कुछ दिखता है वो बुरा होता है। इसलिए अपने आप पर विश्वास रखना आवश्यक मुझे लगता है अच्छा देखने के लिए। और इसको अगर मैं भारत की दृष्टि से और Optimistic Bharat के बारे में चर्चा करते हुए आत्मनिर्भर भारत की तरफ जाऊं तो कई लोग कह रहे हैं कि इस तरह के हालात हैं, लोगों के पास रोजगार नहीं है, व्यवसायी कई तरह की समस्याओं से जूझ रहे हैं, मजदूर नहीं हैं, और अगर आप काउंट करना शुरू करेंगे तो ये फहरिस्त बहुत लंबी हो जाएगी जो समस्याएं। उसका, उसको नकार नहीं रहे, पर उस सब के बावजूद ऐसी दृष्टि रहे कि हम कुछ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर नारा चल रहा था पहले, यस I can, जो पूर्व प्रेसिडेंट थे वो कहते थे। तो आप भारत में कहाँ वो क्षमताएं, वो संभावनाएं देखते हैं जिसको देखकर आपको लगता है कि आशा को बनाए रखना सही है?
आपने बड़ा अहम सवाल किया है। देखिए, कोविड नाइन्टीन से तो पूरा दुनिया इससे झेल रहा है। आ, हम लोग भी हिंदुस्तान में कोविड नाइन्टीन पैंडमिक से, से लगातार जूझ रहे हैं। हमारे यहाँ एक अच्छी चीज़ ये है कि अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा ज़्यादा लोग की रिकवरी हो चुकी है और हमारे यहाँ के डेथ जो फर्टिलिटी रेट है वो काफ़ी कम है दुनिया के औसत के मुकाबले, ग्लोबल एवरेज के मुकाबले और बड़े देशों के मुकाबले 1.6 परसेंट है। तो एक वो कंफर्टिंग फैक्टर है। लेकिन कोविड का प्रकोप पूरे देश में है और हम लोग इससे लड़ रहे हैं। लेकिन जहाँ एक तरफ कोविड का मसला है, दूसरे तरफ आर्थिक स्थिति को बेहतर करने की जो हमारी प्रतिज्ञा जो हमारी प्रतिज्ञा है उसको हम आगे लेके चल रहे हैं। आपने देखा होगा कि हाल ही के दिनों में, पिछले कुछ महीनों में, पिछले छः महीनों में अनेक तरीके तरीकों के रिफॉर्म्स भारत सरकार ने भारत सरकार लेके आए हैं और शुरुआत हुई थी आर्थिक इकोनॉमिक रिफॉर्म से, कई एक सेक्टर्स पे को और उसमें इन्वेस्टर्स को लाने के लिए और बेहतर बिजनेस के लिए उसको खोला गया। स्पेस का सेक्टर है, डिफेंस का सेक्टर है, हेल्थ का सेक्टर है, फाइनेंशियल सर्विसेज का सेक्टर है। उसके बाद दूसरा जो एक बड़ा रिफॉर्म हमने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का आया, उसको लेकर बाहर यूएस में खासकर जो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं उनमें बहुत गहमा गहमी और उनमें बहुत ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा इनकरेजमेंट और नई एनर्जी आई है। हमने हम लोगों ने निर्णय लिया है कि भारत में अब फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को खोलने का परमिशन दिया जाएगा। आ, हमने नेशनल रिसर्च फाउंडेशन खोलने का निर्णय लिया है, जिससे रिसर्च के क्षेत्र में भारत और यूएस के बीच में काफ़ी काफ़ी कुछ हो सकता है, काफ़ी संभावनाएं हैं। और हमने एकेडमिक, जो यहाँ पर आप लोग जानते हैं, क्रेडिट सिस्टम है, एकेडमिक क्रेडिट सिस्टम, उसको हम लोगों ने इंट्रोड्यूस किया है। तो एक स्टूडेंट इंडिया में एक क्रेडिट करता है, एक क्रेडिट यूएस में कर सकता है, एक क्रेडिट शायद तीस, तीसरे देश में कर सकता है, और सबको एक साथ लाके उसको डिग्री मिल सकती है। तो ये नई संभावनाएं हम लेके आए हैं। उसके अलावे मिशन कर्मयोगी प्राइम मिनिस्टर साहब ने,
मैं एक मिनट एजुकेशन पर थोड़ा आपके साथ बने रहते हुए और भी इसमें प्रावधान है कि पहले एकदम एक बंधा बंधा स्ट्रक्चर था, उसकी जगह अब थोड़ा खुलापन है।
जी जी।
आप अगर चाहेंगे कि ग्रेजुएशन कर रहे हैं लेकिन एक साल आपने सेबेटिकल लिया तो भी आप वापस आके कर सकते हैं, इस प्रकार का भी कुछ प्रावधान।
बिल्कुल बिल्कुल, हर तरीके का उसमें फ्लेक्सिबिलिटी लाया गया है, ताकि कुछ लोग चाहें तो एक कोर्स से दूसरे कोर्स में भी जा सकते हैं, कुछ लोग चाहें तो अपने कोर्स को तीन साल में ख़त्म कर सकते हैं, कुछ लोग चाहें तो कोर्स में मेजर भी कर सकते हैं। तो बहुत सारा जो हम बाहर के देशों में और यहाँ पर देखने को मिलता है जिस प्रकार की फ्लेक्सिबिलिटी, वो करिकुलम में हम लोगों ने फ्लेक्सिबिलिटी हम लोग लेके आए हैं। मैथमेटिक्स के साथ यहाँ पर आप कुछ और भी पढ़ सकते हैं जो हमारे यहाँ नहीं था। अब मैथमेटिक्स के साथ में अगर आप बॉलीवुड पे कोर्स करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार की नई चीज़ें हम कर रहे हैं और मेरे ख्याल से ये इस इस नएपन से हमको मजबूती मिलेगी, देश को मजबूती मिलेगी, युवाओं को मजबूती मिलेगी और उनमें क्रिएटिविटी बाहर निकल के आएगी, एक नया ऊर्जा उनसे बाहर निकल के आएगा और इस सबको फायदा होगा।
एक और सवाल जो कि एक आम नागरिक का भी होता है, और हम अभी न्यूयॉर्क में बैठे हुए बात कर रहे हैं, तो जो विद्यार्थी भारत से अमेरिका पढ़ने के लिए आते हैं उनके माता पिता को बहुत खर्च करना भी पड़ता है, या फिर वो लोन लेते हैं, वो काफ़ी भारी लोन होता है। फिर यहाँ के जो इमिग्रेशन लॉज हैं उसमें थोड़ी उतार चढ़ाव होने से एक पूरा परिवार अतिरिक्त आर्थिक दबाव को भी महसूस कर रहा होता है भविष्य के बारे में चिंता के साथ साथ। तो कई बार ये प्रश्न आता है कि भारत में जो हमारे शैक्षणिक संस्थान हैं वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के क्यों नहीं हो पाते हैं, या ऐसी क्या खास बात है जो यहाँ की एजुकेशन में है? क्या वो सिर्फ इकोनॉमी से रिलेटेड है या और भी कुछ प्रावधान है?
नहीं, मेरा तो ये मानना है कि आ, आ, हर सिस्टम में एक समय के बाद बदलाव की ज़रूरत होती है। अगर आप न बदलेंगे, सिस्टम ना बदलता है तो बदलाव सिस्टम को पीछे छोड़ के चली जाती है। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए भारत में कई एक तरह के बदलाव आ रहे हैं, जिसमें न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत बच्चों के लिए स्कूली स्कूल जाते हुए बच्चों के लिए प्रोग्राम, नई चीज़ कैसे हम करें, कैसे उनको मातृभाषा में पढ़ाएं, इन सब की बात कही गई है। उस वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए पर ज़्यादा जोर जोर दिया गया है कि वही लोग हायर एजुकेशन में जाएं जिनको वाकई में हायर एजुकेशन की ज़रूरत है ये, और वो लोग जो उससे ब्रांच आउट कर जाएं ताकि जो हमारा वोकेशनल नीड्स है, स्किल्स की नीड है देश में, वो, वो पूरा होता रहे और साथ में इनका भी जो वोकेशनल लोगों का जो शिक्षा का जो, जो एक नीड है वो भी पूरा होता रहे।
वोकेशनल ट्रेनिंग भी कुछ शायद
तो कुल मिलाकर न्यू एजुकेशन पॉलिसी से स्कूल के बच्चों को, कॉलेज के बच्चों को और हायर एजुकेशन के बच्चों को बल मिलेगा। बाकी आपने कहा हायर एजुकेशन के बारे में, मेरा ये मानना है कि ये पूरा एक इकोसिस्टम की बात है। इसमें रिसर्च भी है, इसमें इनोवेशन भी है, इसमें पेडागॉजी भी है, इसमें teachers participation, students participation, technology. अब चूँकि कोविड का ज़माना है, कोविड के ज़माने में डिजिटल इकोनॉमी, डिजिटल लाइफ को एक नई नई ऊर्जा मिल गई है, नई तेज़ी मिल गई है। तो डिजिटल टेक्नोलॉजी जो है इसके माध्यम से मेरे ख्याल से शिक्षा के क्षेत्र में खासकर बहुत बड़ा फ़र्क आ सकता है। कोई आदमी कानपुर में बैठा हुआ, नागपुर में बैठा हुआ यूएस से कोर्स कर सकता है, तीन महीने का एक क्रेडिट कर सकता है, और ये पॉसिबल है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जो यहाँ पर टीचर्स हैं वो क्लास वो क्लास ले सकते हैं इंटरनेट के माध्यम से, और उनका क्रेडिट का उनको तो उनका क्रेडिट का उनको फ़ायदा मिलेगा स्टूडेंट जो हमारे यहाँ है। तो मेरे ख्याल से आज के ग्लोबलाइजेशन के दौर में ये बहुत ज़रूरी होता है कि जो हमारे युवा पीढ़ी के लोग हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको ना सिर्फ हिंदुस्तान का एक्सपोजर हो, लेकिन दुनिया में क्या हो रहा है, भारत के बाहर के देशों में क्या हो रहा है, नई टेक्नोलॉजी क्या है, नई चीज़, नया हवा क्या है, उसके बारे में पता रहे। क्योंकि हमारा अर्थव्यवस्था बाहर के दुनिया से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ रहा है। ऐसे में अगर इस प्रकार का एक्सपोजर हमारे लोगों को रहेगा तो मेरे ख्याल से हमारे अर्थव्यवस्था को काफ़ी बल मिलेगा और हमारे कंपनियां बाहर जा सकते हैं, बाहर कंपनियां अंदर आ सकते हैं, साथ में हम लोग मिलकर बहुत कुछ कर सकते हैं।
तो अर्थव्यवस्था की बात करते हुए सीधा सीधा याद आ जाते हैं टैक्स का जो एक प्रावधान रहता है, और टैक्स रिफॉर्म यानी हर जो भी नागरिक है वो कहीं ना कहीं उससे प्रभावित हो सकता है। ये जो कोविड का काल रहा है, इसमें अगर आप सिर्फ अच्छाई देखने की कोशिश कर रहे होंगे तो आपको लगेगा कि भारत सरकार ने पार्लियामेंट में इतने महत्वपूर्ण स्ट्रक्चरली इम्पैक्ट करने वाले बिल्स अभी पास हुए हैं जितने शायद पहले कभी इतने कम समय में शायद ही हुए हों। तो एक जो टैक्स के संबंध में चेंज किए गए हैं वो क्या मोटा मोटी ऐसे हैं, और अब चूंकि ट्रांसपेरेंसी देशों के बीच में भी इंफॉर्मेशन एक्सचेंज की बढ़ रही है, तो एनआरआईज जो हैं वो कई चीज़ों के लिए जो कि पहले उनको सोचना नहीं पड़ता था, अब उनको ध्यान रखना पड़ता है कि भाई इंडिया में अगर हमारी अर्निंग हो रही है तो भी यहाँ क्या रिपोर्ट करना है वगैरह। So there is a little bit of more additional responsibility and need to learn more in the context of uh, new global uh, economic climate. तो इसके बारे में आपको
See, uh, we all are living in digital age. We all have to deal with technology interface. In such an environment, we all are moving towards a regime of transparency and accountability. Uh, keeping that in mind, it is very important for a country like India and for the size of economy that we have today, the triggers are very different. There's a lot more compliance that is required on the individuals and businesses on their own account. Um, so for keeping that in mind, we have announced new reforms. You would have heard uh, some time back, we had brought in transformative goods and services tax. Uh, that has uh, created a new climate, a new business climate, a new efficiency climate in India for companies to uh, grow and develop. Uh, the new set of trans, uh, taxation reforms are geared towards further simplification of rules and to bring in more technology interface in tax assessment and simplification so that people can benefit. There is no um, arbitrariness in the system on account of people's uh, discretion. So that has been done away with. It is, it will make people's life and people's businesses and people, people's uh, uh, tax, uh, tax filing returns, etc., more compliant with the rules that we have. So more compliance, simplification, and uh, faceless assessment.
इसमें एक छोटी सी बात और क्विकली यदि आप उस पर कमेंट करें तो करप्शन एक बड़ी प्रॉब्लम है, वो सिर्फ भारत की नहीं पूरी दुनिया की, लेकिन हम भारत की जब बात कर रहे हैं तो जो नए रिफॉर्म्स आ रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं इसको भी एड्रेस करने की कोशिश की जा रही है कि जो इंडिविजुअल या सब्जेक्टिव अप्रोच है वो ना होके एक तरह से खुलापन ऐसा आ जाए कि कोई एक व्यक्ति विशेष किसी के निर्णय में इंटरफियर ना कर पाए।
ये टैक्स रिफॉर्म्स का जो मूल इसके पीछे जो सोच है, सोच ये है कि एक ऐसा सिस्टम लाया जाए जिसको जो आम लोगों के लिए उनके जीवन में सहूलियत का काम करे और एक अकाउंटेबिलिटी बनी रहे, ट्रांसपेरेंसी बने रहे। अगर ये सब चीज़ आप करते हैं और टेक्नोलॉजी इससे जोड़ते हैं तो अपने आप में करप्शन का जो मसला है वो तो साइड दरकिनार हो जाता है। तो मेरा ये मानना है कि इससे काफ़ी प्रभाव पड़ेगा हमारे बिजनेसेस पे और जो इंडिविजुअल टैक्स पेयर्स हैं। आपको पता है कि हमारा टैक्स जो बेस है वो बहुत नैरो है, उसको हमारे टैक्स सिस्टम को सिंप्लीफाई करने, ये सोच है कि सिंप्लीफिकेशन के बाद और भी लोग टैक्स जमा कर पाएंगे, दे पाएंगे और उससे सबको फायदा होगा।
consul general साहब, मैं आपके साथ ये याद करते हुए कि आज का दिन america में बड़ा महत्वपूर्ण है, जो आने वाले प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हैं, तो प्रेसिडेंशियल डिबेट पहली आज नौ बजे से होने वाली है और जो डिबेट्स होती हैं उसमें जो कैंडिडेट्स होते हैं उनकी कहीं ना कहीं अप्रोच, सिर्फ प्रेसिडेंशियल डिबेट नहीं, जहाँ भी अपोजिशन आ, सरकार के साथ में काम कर रहा होता है तो वो देखते हैं इनकी कमियां क्या है। मैं गांधी जी को साथ में रखते हुए देख रहा हूँ तो वो उनकी बुराइयां देख के कह, कह रहे होते हैं, जबकि हम गांधी जी के बंदरों को याद करते हैं फिर वहां जाते हैं जहां वो कहते हैं भाई बुरा ना देखो, बुरा मत कहो, बुरा मत सुनो। अब ये जो बात यहाँ बुरा न कहने और बुरा न सुनने वाली है, वो डेमोक्रेसी के साथ कई बार लगता है कि ठीक ठीक बैठती नहीं है। अब इस बात को लेकर मैं भारत चला जाता हूँ, तो अभी जो बिल्स की बात कर रहे हैं उसमें एक फार्मर्स से रिलेटेड बिल भी है। सरकार ने कहा कि ये बिल आया तो मिडिल मैन हट जाएगा, पर इसके विपरीत बहुत सारी बातें सुनाई दे रही हैं और मैं कहने सुनने पे फिर मीडिया की तरफ भी आता हूँ। आप बताएं कि ये बिल किस दिशा में ले जाने वाला है भारत को?
तीन एग्रीकल्चरल रिफॉर्म बिल्स इंट्रोड्यूस किए गए हैं और पारित किए गए हैं पार्लियामेंट में। इन तीनों बिल से जो पुराना ढांचा था एग्रीकल्चरल मार्केटिंग का, बिजनेस का, और जो पुराना एक सिस्टम बना हुआ था उसको बदलने का ये प्रावधान है। इससे हम लोग का ये मानना है कि जो किसान भाई हमारे देश में हैं उनको बहुत लाभ होगा। आज तक वो बाज़ार में जो भाव है उससे वंचित रहते थे, जो बाज़ार में ऑप्शंस है उससे वंचित रहते थे। अब जो है अपना सामान अपने हिसाब से पूरी आज़ादी के साथ वो वहाँ बेच सकते हैं जहाँ पर उनको सबसे बढ़िया भाव मिल रहा है। तो हम लोग का तो ये मानना है कि इस प्रावधान से, ये तीनों प्रावधान से मिडिलमैन, बीच के लोग हैं, उनको दरकिनार कर दिया गया है। जो हमारे किसान भाई हैं उनको मजबूत किया गया है, उनकी आय बढ़ेगी, उनकी आय बढ़ेगी तो हमारा रूरल इकॉनमी बढ़ेगा और उससे देश को मजबूती मिलेगी और हमारे लोगों को मजबूती मिलेगी।
तो जो बात आप कह रहे हैं वो ठीक ठीक या तो पहुंची नहीं है या ठीक ठीक समझी नहीं गई है, क्योंकि अखबारों में इस तरह की तस्वीरें आ रही हैं कि कोई ट्रैक्टर जलाए जा रहे हैं दिल्ली की सड़कों पर। तो अब मीडिया की तरफ से जैसे मैं कह रहा था, तो मीडिया का काम क्या है कि वो देखेगा कि हो क्या रहा है और वो कहेगा जो हो रहा है। अब वो अच्छा है या बुरा है, मीडिया का काम रिपोर्ट करना है, पर रिपोर्ट के साथ साथ मीडिया अपनी ओपिनियन भी शेयर करता है, पैनलिस्ट को बुलाता है। अभी तो हम सीधा सीधा जिस तरह से संवाद करें, भारत में कई चैनल्स में बड़ी <laughs> हाई पिच पर थॉट्स एक्सचेंज हो रहे होते हैं। तो मीडिया के रोल के बारे में आप क्या सोचते हैं? बुरा देखना चाहिए कि बुरा नहीं देखना चाहिए, बुरा कहना चाहिए कि नहीं कहना चाहिए?
हम लोग का ये मानना है किसी भी लोकतंत्र में डेमोक्रेसी को मीडिया की फ्रीडम है अपना काम करने का, और भारत में हमारी जो प्रेस है, मीडिया है, वो फ्री है, बिल्कुल आज़ाद है, जो वो करना चाहे करे। और एक आज़ाद मीडिया, एक फ्री मीडिया लोकतंत्र को मजबूती देती है। इसी प्रकार से हम इनको देखते हैं। जहाँ तक ऑपोजिशन इन बिल्स का है, देखिए पीसफुल प्रोटेस्ट या कोई आपको अगर ये तो Democracy में the buck stops with the parliament. So the parliament, you may have an issue. There are ways in which those issues can be addressed. But the parliament has legitimately passed those bills and they have formed the laws of the land. Now, uh, there are grievances. The government is open to listening to the grievances, but it is uh, these the spirit of these bills are that is going to empower the less privileged, the marginal, uh, small and marginalized farmers, 70%, 80% of the farming community in India, and also others, because it will collect them, give them more choices, market choices, and the options to engage with the market. Um, uh, there are several other irregularity, irregularities which are there in the uh, um, agricultural marketing systems in India, and uh, those uh, will be reformed by way of this these new uh, agricultural reforms. You would, your viewers would appreciate that in the 1960s, India had under uh, had uh, taken steps to revolutionize. We we undertook, we had, we could produce more because of green revolutions. Since then, since the days of green revolution in 1960s, by and large, nobody had the, the commitment or dedication to touch, for various reasons, the agricultural sector reform. And it has taken so many years and decades, and finally we have done. I think it needs to be welcomed by one and all, and we all need to reform so that we can move ahead with times.
So moving ahead with times also requires some visionaries. And if I bring you back to the place where we're sitting, which is a studio of ITV Gold, and uh, I would say in some way philanthropist as well as someone who was uh, recognized by Government of India also uh, with um, prestigious Padma Shri and also recipient of Ellis Island uh, Award here, um, Doctor Sudhir Parikh. He has his own um, area of um, having served the community as physician, and then he ventured into media primarily to connect um, community with what is happening in India and to sort of sustain the spirit of Indian culture among us. How do you see role of uh, people like uh, Doctor Sudhir Parikh uh, and media like ITV Gold?
Uh, you know, Doctor Sudhir Parikh, we have very close interaction with him. He's a great supporter of the consulate and of the community. Uh, he's a respectful member of the Indian American community. Uh, we have in India, um, we have bestowed him one of our highest awards. So we recognize his work on ground that he's doing for the community, for the welfare of the people. Um, I have had occasion to uh, be on panels with him um, on several occasions. He is an active member in the API uh, platform. We were also together on several other health initiatives. So we deeply commend all that he's doing. And we also commend that he has engaged media so as to reach out to the, uh, to the larger community and to you know um, convey the message of India, of Indianness, of Indian culture, of community issues, why this via his media channel, uh, and engage everybody and spread the colors and, uh, And in a sense, you know, it uh, this media, your media outlet is an important supporter of India-US relations. We are here to celebrate not just India. We are here not to celebrate not just United States, but to celebrate India-US friendship together. And in that, on that account, I think uh, ITV Gold is playing a very important role.
Uh, talking about our collective uh, participation in the common goal of making this world a better place uh, on a very large uh, scale. And then, of course, um, relationship between India and America, if they are strong and there, there is better understanding, it serves not just these two nations, but it, it helps in building a peaceful world is what my sincere conviction is. And going by that, um, you need to work hard with the passion for the cause. And from that point of view, if I may request you to briefly share the spirit behind Karma Yogi mission. Uh, this name sounds quite interesting.
See, it is again part, uh, it is reflective of our deep commitment to reform institutions in India. Uh, and we also want to do things which are anchored in our heritage and culture and tradition. And for that reason, everybody here, your viewers would understand what a Karma Yogi means. Karma Yogi is a person who performs the best for the society, has the best commitment for people around him. It is important that if India has to move forward, that our civil servants uh, have a problem-solving approach. Mission Karmayogi is about building their capacity, enhancing their strengths, giving them better training, uh, making them more technology savvy so that they can move hand in hand with the government, with other systems, other stakeholders as India marches uh, into the 21st century to provide the best for its people. So that is the essence of Mission Karmayogi, uh, to be focused on rules-based, but at the same time give more importance to a service-based approach. So it's, uh, it's in a sense um, encapsulates our ideas as to how we are looking at res- human resource development in India.
Thank you very much on that. And before I, we move towards the concluding part of our conversation, almost there, um, there are serious things happening in our lives uh, due to COVID-19, even otherwise also, as um, in Srimad Bhagavad Gita, we hear that whosoever has taken birth is going to go. And when you go, we in our tradition, we want to go back to our roots. So there are people who find themselves in the situation where they have to take mortal remains of someone's uh, in the family uh, to India. In what way uh, your office uh, works with them in making it easier for them to go through all the process?
Uh, we have had to deal with several emergencies lately. Uh, we have had people whose mortal remains had to be transported to India. Um, we engage with the community leaders and also with other stakeholders here. Uh, we had the unfortunate demise of Pandit Jasraj, um, Sangeet Martand Pandit Jasraj recently. Uh, we were able to transport his mortal remains and to also to pay our deep uh, respects here. Uh, but we uh, come in and we try to assist. If there is anybody who has any issue on this account, we are more than willing to uh, look into it and see how best these emotional needs of the community can be fulfilled. You know, it is indeed uh, for a person, for a community which is so deeply anchored in tradition and culture, that if you have a wish to be, to rest by, to be, to be made part of Ganga or any other holy river or your ancestral village, we, we deeply, deeply appreciate that, and we are there to help you.
Absolutely. And as we conclude, um, uh, if I remember it correctly, on your website, there is one permit.
Pramit.
Yeah, where P R A M I T?
Pramit. जी जी। प्रमित का मतलब होता है प्रवासी मित्र से प्रमित निकल के आया है। चूंकि हमारा समुदाय यहाँ बहुत बड़ा है और इसलिए हम लोगों ने एक आईटी इंटरफेस निकाला है ताकि हमारी सर्विस जो लोगों को दिया जाए वो काफ़ी सीमलेस हो, इंटरफेस बड़ा सीमलेस हो। बहुत बार तो ऐसा होता है कि एक ही तरीके के सवाल लोग पूछते हैं, तो वो तो हम अगर प्रमित और उसको अगर आईटी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करें तो बहुत आसानी से सब लोगों को वो सवाल का जवाब तुरंत मिल जाएगा। और इस प्रकार का हमने सिस्टम बनाया है कि आप उसमें एंटर करें और उसमें पूरा हंड्रेड परसेंट मॉनिटरिंग है उसकी और कंप्लायंस है, चाहे वो कॉन्सुलर सर्विसेज की बात है, पासपोर्ट की बात है या अन्य कोई एजुकेशन की बात है, कॉमर्स की बात है, वो सब चीज़ का जवाब आपको मिल जाएगा।
तो सब चीज़ का जवाब आप वहाँ से ले लें, P R A M I T, Indian consulate की वेबसाइट पर जाके। समाधान की दृष्टि से ये एक मंत्र सा है मुझे लगता है, इसलिए इसका उल्लेख करते हुए मैं आप स्टूडियो में पधारे, आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
धन्यवाद।
consul general साहब हमारे साथ, Randhir Jaiswal जी, आपके साथ के लिए आपका आभार, मंगल कामनाएं। अशोक व्यास को अनुमति दें।